Hello friends, welcome back to Himachal success book. तो आज हम डिस्कस करेंगे पिछले कल यानी कि 13 सितंबर को जो Himachal Pradesh Administrative Services का प्री एग्जाम था उसमें जो भी नेशनल और इंटरनेशनल Current Affairs के क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे और खुद को हम एनालाइज करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has been included in the eight wonders of Shanghai Cooperation Organisation SCO। तो शंघाई सहयोग संगठन जिसे एससीओ कहते हैं कि आठ अजूबों में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है option C Statue of Unity, जो कि गुजरात में बनाया गया है, उसे शामिल किया गया है एससीओ के एट वंडर्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to which country India gifted a made in India patrol vessel named Kamyab. Bharat ने किस देश को कामयाब नाम का एक मेड इन इंडिया गश्ती पोत उपहार दिया है? मतलब ये नेवी का पेट्रोलिंग वेसल है और इंडिया ने ये एज ए गिफ्ट दिया है, मेड इन इंडिया है और ये गिफ्ट दिया गया है मालदीव को। नेक्स्ट है, which Indian Air Force aircraft was decommissioned on December 27, 2019? 27 दिसंबर 2019 को किस भारतीय वायुसेना के विमान का विघटन किया गया था, उसे डीकमीशन किया गया था? मतलब कि डीकमीशन करने का मतलब है कि उसके बाद उसकी सेवाएं नहीं ली जाएंगी। इसका करेक्ट आंसर है option A MiG 27। Next question है, which tribal refugee community will now be given permission to settle in Tripura following the signing of a historic agreement on January 16, 2020? 16 जनवरी 2020 को एक ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद अब किस आदिवासी शरणार्थी समुदाय को त्रिपुरा में बसने की अनुमति दी जाएगी? इसका करेक्ट आंसर है option B Bru Reang. Next question है, what is the ranking of Indian passport in Henley Passport Index 2020? Henley Passport Index 2020 में भारतीय पासपोर्ट की रैंकिंग क्या है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 84। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of Global Tiger Forum? Global Tiger Forum का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका करेक्ट आंसर है option B New Delhi. Next question है, what is B O I D Q I T which was in the news recently? B O I D Q I T क्या है जो हाल ही में खबरों में था? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ये एक डिजिटल मॉनिटरिंग बॉर्डर का है। बॉर्डर को जो भी डिजिटल मॉनिटरिंग करते हैं वो एक सिस्टम तैयार किया गया है और अब भारत के जो भी बॉर्डर हैं उनके साथ डिजिटल मॉनिटरिंग करने के लिए इसे शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the status of house sparrow in India as per the state of India's bird 2020 report? Bharat की पक्षी 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में हाउस स्पैरो की स्थिति क्या है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए स्टेबल। नेक्स्ट है, India signed an agreement with which country to establish Addu tourism? Bharat ने किस देश के साथ अड्डू पर्यटन स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? इसका करेक्ट आंसर है option A Maldives. Next question है, what was India's rank among 156 countries in Global Happiness Index 2019? Global Happiness Index 2019 में 156 देशों के बीच भारत की क्या रैंक थी? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 140। नेक्स्ट है, which state government has launched one family one job scheme? किस प्रदेश सरकार ने एक परिवार एक नौकरी योजना शुरू की है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सिक्किम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which cities are called non attainment cities in India? Bharat में किन शहरों को गैर प्राप्ति वाले शहर कहा जाता है? इसका करेक्ट आंसर है option D, consistently showing poor air quality than the national ambient air quality standards. लगातार राष्ट्रीय परिवेश वायु गुणवत्ता मानकों की तुलना में खराब वायु गुणवत्ता दिखा रहे उन शहरों को नॉन अटेनमेंट सिटीज़ कहा जाता है। नेक्स्ट है, which country top the list of global diplomacy index 2019 released by Sydney based Lowy Institute? Sydney स्थित लोवी संस्थान द्वारा जारी ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स 2019 की सूची में कौन सा देश सबसे शीर्ष पर रहा है? इसका करेक्ट आंसर है option D China. Next question है, which country has criminalised offences related to match fixing? किस देश ने मैच फिक्सिंग से संबंधित अपराधों का अपराधीकरण किया है? इसका करेक्ट आंसर है option D Sri Lanka. Next question है, Bada Dashain is the festival celebrated in which country? Bada Dashain किस देश में मनाया जाने वाला त्यौहार है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी नेपाल। तो ये नेपाल में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, what is the campaign theme of International Women's Day 2020? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2020 का अभियान विषय क्या है? यहाँ पे कैंपेन थीम पूछी है, ना कि थीम पूछी है। तो इसका करेक्ट आंसर है option D each for equal. ये हैशटैग के लिए कैंपेन थीम चलाई गई थी, hashtag each for equal International Women's Day पर। नेक्स्ट है, the term operation car wash that was making news recently is related to which country? Operation car wash शब्द जो हाल ही में समाचार बना रहा था किस देश से संबंधित है? तो ये ब्राज़ील से संबंधित है और ब्राज़ील में ये ऑपरेशन चलाया गया था ब्राज़ील पुलिस द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country will host the United Nation climate summit COP 26? संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन कोप 26 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इसका करेक्ट आंसर है option B UK Britain. Next question है, in latest report 2019 World Bank appreciated India's efforts and policies to. एक नवीनतम रिपोर्ट 2019 में विश्व बैंक ने भारत के प्रयासों और नीतियों की सराहना की है। तो कौन से प्रयासों की सराहना की है वर्ल्ड बैंक द्वारा? इसका करेक्ट आंसर है option A reduce poverty by half since 1991, 1991 के बाद से गरीबी को आधे से कम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Nobel Prize 2019 for economics has been awarded to Abhijit Banerjee, Esther Duflo and Michael Kremer for. अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार 2019 में अभिजीत बनर्जी, एस्थर डफलो और माइकल क्रेमर को सम्मानित किया गया है। तो इनकी कंट्रीब्यूशन के बारे में पूछा है यहाँ पे कि कौन से सब्जेक्ट, कौन से डिपार्टमेंट में इन्होंने कंट्रीब्यूट किया है जिसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज 2019 में इकोनॉमिक्स के लिए दिया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर है option A, to discover the most effective ways to tackle poverty in the developing world. विकासशील दुनिया में गरीब गरीबी से निपटने के सबसे प्रभावी तरीकों की खोज करना, इसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ दिया गया है। तो ये आप लेवल देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन का लेवल क्या था, कि किस टाइप का ये क्वेश्चन पूछा गया है। और जो अदर एग्जाम है इससे लो लेवल के, जैसे एक एल आई सी इंश्योरेंस का मेंस का एग्जाम हुआ था तो उसमें पूछा गया था कि अभिजीत बनर्जी का बर्थ प्लेस क्या है, तो आप दोनों का लेवल कंपेयर कर सकते हैं।
नेक्स्ट है, why is there a great concern about the microbeads that are released into environment? पर्यावरण में जारी होने वाली माइक्रोबाइड्स को लेकर सबसे बड़ी चिंता क्यों है? इसका करेक्ट आंसर है option A, they are considered harmful to marine ecosystems. इन्हें समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के लिए हानिकारक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, among the following which one of the which one is the largest exporter of rice in the world in the last five years? निम्नलिखित में से पिछले पाँच वर्षों में दुनिया में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? इसका करेक्ट आंसर है option A, India. Next question है, which country's capital name is renamed as Nur Sultan? किस देश की राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान रखा गया है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, कजाकिस्तान। तो कजाकिस्तान की जो पहले ये कैपिटल थी इसका नाम था अस्ताना, इसका रीनेम करके नूर सुल्तान रखा गया। जो इनके एक्स प्रेसिडेंट हैं उनके नाम पे रखा गया नूर सुल्तान। नेक्स्ट है, which state got separate high court on first January 2019 which is twenty fifth high court of India? एक जनवरी 2019 को किस राज्य को एक अलग उच्च न्यायालय मिला जो भारत का 25वां उच्च न्यायालय है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश। तो पहले आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का एक ही कॉमन हाई कोर्ट था, वो था हैदराबाद हाई कोर्ट। अब इन्होंने अलग अलग हाई कोर्ट कर दिए। नेक्स्ट है, Pahal scheme is related with, Pahal योजना किससे संबंधित है? इसका करेक्ट आंसर है option B, direct transfer of LPG subsidy. जो एलपीजी की हमारी सब्सिडी है उसका डायरेक्ट ट्रांसफर करना हमारे बैंक अकाउंट में, उसे कहा जाता है Pahal scheme. Next is, which union ministry has launched a new web portal Santusht for effective delivery of public services? किस केंद्रीय मंत्रालय ने सार्वजनिक सेवा के प्रभावी वितरण के लिए एक नया वेब पोर्टल संतुष्ट लॉन्च किया है? इसका करेक्ट आंसर है option C, ministry of labour and employment, श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा संतुष्ट पोर्टल शुरू किया गया है। नेक्स्ट है, which state topped the good governance index GGI launched by the central government on 25 December 2019? 25 दिसंबर 2019 को केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए सुशासन सूचकांक जीजीआई, जिसे कहते हैं हम गुड गवर्नेंस इंडेक्स, में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, तमिलनाडु। नेक्स्ट है, Sankalp is launch to provide, Sankalp क्या प्रदान के लिए लॉन्च किया गया है? जो संकल्प पोर्टल है क्या प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है option D, market relevant training to youth. जो भी हमारी मार्केट है, इकोनॉमिक मार्केट है, उसके रेलेवेंट जो भी ट्रेनिंग यूथ को दी जाती है वो संकल्प के माध्यम से दी जाती है, इसीलिए इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है। तो ये हमारे जो क्वेश्चन थे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन नेशनल और इंटरनेशनल पूछे गए थे, जो पिछले कल हमारा एग्जाम था हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज का प्री एग्जाम था। तो आप देख सकते हैं कि क्या लेवल था इन क्वेश्चंस का, अच्छा लेवल था और काफ़ी ईजी क्वेश्चंस थे। और अपनी तैयारी इन्हीं क्वेश्चंस के राउंड अबाउट करिए, इनसे जो एक लेवल अप भी रखिए, एक लेवल डाउन भी रखिए, बेसिक्स को भी अच्छे से रीड करिए। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching video, do like share and subscribe my channel.